ट्रॉल होना और ख़ुद को ट्रॉल कराना लगता है डब्बा रानी की हॉबी बन चुकी है। So hello hi welcome back to my channel EarthMom dehradun. Channel में न्यू है तो सब्सक्राइब करें और ज़्यादा पसंद आए तो लाइक एंड शेयर भी कर दीजिए। सो, दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा डब्बा मैडम को अपने बहुत सारे ब्रांड्स का प्रमोशन करते हुए, बहुत सारे कोलैब्स का प्रमोशन करते हुए अक्सर ये अपने किसी ना किसी प्रोडक्ट का कोलेब्रेशन करती ही रहती हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि अपने पास आए हुए एक भी कोलैब को ये रिजेक्ट करती ही नहीं है, भरती रहती हैं भरती रहती हैं, भले ही उन्हें पूरा करने में एक एक महीना दो दो महीना लग जाए। इस वजह से काफ़ी सारे ब्रांड्स और कोलैबोरेशन वाले इनसे अक्सर नाराज़ भी रहते हैं। तो अभी कुछ दिन पहले ही इन्होंने एक और ब्रांड का प्रमोशन किया। प्रमोशन क्या किया ये बोलिए कि उस ब्रांड का पचका ही कर दिया। बात इतनी ज़्यादा बढ़ गई वो मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगी। तो हुआ यूं कि ये एक ब्रांड को प्रमोट करने के लिए गई, वो एक क्लोथिंग ब्रांड था, उस ब्रांड का नाम था कुट्योर, और उस ब्रांड को प्रमोट करने के लिए इंस्टाग्राम पे इन्होंने एक रील भी डाली, जिस रील में उन्होंने सोचा कि जिस ब्रांड का ये प्रमोशन करने गई हैं इन मैडम को उस ब्रांड का प्रोनाउंसिएशन ही करना नहीं आता था। उन्होंने पूरा ब्रांड का जो वॉइस ओवर किया वो कुटौर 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 नाम से किया, और जैसे ही उनका ये वीडियो वहाँ पे पोस्ट हुआ उसके बाद धड़ाधड़ लोगों के कमेंट्स आने लगे। लोग इन्हें कोसने लगे कि अरे जिस ब्रांड ब्रांड का प्रमोशन कर रहे हो कम से कम उसका नाम किस तरह लेते हैं ये तो पूछ लेती। बात इतनी ज़्यादा बढ़ गई क्योंकि हर दूसरा तीसरा कमेंट इनके इसी चीज़ से रिलेटेड था कि ऐसे लोगों को ब्रांड अपना प्रमोशन करने देते ही क्यों हैं। तो जब कहीं से भी कोई बात नहीं बनी, क्योंकि वो एक ब्रांड प्रमोशन रील थी तो वो Delete भी नहीं की जा सकती थी, तो फिर फाइनली ब्रांड की ओनर को ही उसमें पार्टिसिपेट करना पड़ा। और ब्रांड की ओनर ने आके ये बोला कि ये जो बोल रही हैं वो बिल्कुल ठीक है, आप चाहें तो इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। और ये बात ब्रांड की ओनर भी कहीं ना कहीं अच्छे से जानती थी कि अब पचका तो डब्बा कर चुकी हैं, लेकिन डब्बा की बेइज्जती बचाने के लिए और उसका इस पचके को कवर अप करने के लिए वो भी बेचारी आ गई। लेकिन अगर आप वाकई में यूट्यूब या गूगल कहीं पे भी इस वर्ड को मैं यहाँ पे मेंशन कर देती हूँ, सर्च करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये एक फ्रेंच वर्ड है। इसका मतलब होता है शोइंग समथिंग लाइक क्लोथिंग और टेक्सटाइल। ये एक फ्रेंच वर्ड है जिसको कुटौर नहीं कुटियोर कहा जाता है। आप चाहें तो उसको वाईटी पे वेरीफाई कर सकते हैं। तो इनकी ऑनर को भी अपनी इज्जत बचाने के लिए इनके झूठ में शरीक होना पड़ा। तो वहां पे बड़ी भगदड़ मच गई, लोग बोलने लगे अरे इस ब्रांड को ही बॉयकॉट कर दो। सोचो कि ब्रांड को प्रमोट करने का इतना भारी नुकसान उठाना पड़ा कि लोगों ने बोला कि इस ब्रांड को ही बॉयकॉट कर दीजिए। इनफैक्ट गूगल में जाके भी उस ब्रांड के नीचे इतनी सारी उल्टी सीधी कमेंट्स किए गए कि गूगल से भी उन चीज़ों को Delete किया गया। तो इतना बड़ा पचका, इतना बड़ा अनप्रोफेशनल बिहेव, किसी भी चीज़ का कोलैब एक्सेप्ट करने से पहले आपको उस चीज़ के बारे में पूरी डिटेल्स होनी बहुत ज़रूरी है।
आप उस चीज़ को कैसे बोलना है, कैसे दिखाना है, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। लेकिन अब डब्बा मैडम भी क्या करें, इतनी ज़्यादा कोलैबोरेशन भर लेती हैं, इतनी ज़्यादा भर लेती हैं कि फिर इनका कुछ तो महीने महीने तक पड़ा रहता है, कुछ तो इनको ध्यान ही नहीं होता कि सामने वाले से कोलैबोरेशन एक्सेप्ट किया हुआ है तो उसको पूरा करनी भी मेरी ड्यूटी है। तो अब बताइए, ट्रॉलर्स को अपने आप न्योता देती हैं या नहीं देती हैं? अब जाने अनजाने करती हैं या जानबूझ के करती हैं? क्योंकि एक तरीके से देखा जाए तो जिस ब्रांड को आपने एक्सेप्ट कर लिया है, जहाँ पे आप पर्सनली विजिट करके आ चुकी हो, क्या आपको वाकई में उस ब्रांड का नाम नहीं पता होगा? और कुछ और कोई ऐसा ऐरा गहरा नाम नहीं है। अधिकतर fashion icons, fashion fashion industry में ये वर्ड यूज़ किया जाता है। मनीष मल्होत्रा के मुंह से कई बार ये वर्ड सुना होगा। और जो लोग इतने ज़्यादा ड्रेसिंग कोलैब्स करते हैं, फैशन कोलैब्स करते हैं, उन्हें तो अक्सर पता होना चाहिए इस वर्ड का राइट प्रोनाउंसिएशन क्या है। वेल, ये तो रही ब्रांड की बात। उसके बाद अपनी कल की वीडियो में भी मैडम अपने आप को ट्रॉल करवाने से बाज नहीं आती हैं। इनको अच्छा खासा पता है कि इनको इनकी बैंगनी ड्रेस के लिए शादी में कितना ट्रॉल किया गया था। खैर, इनको कहाँ ट्रॉल किया गया था, इनकी भाभी को ट्रॉल किया गया था, जिससे इन्हें कोई भी फर्क नहीं पड़ा था, क्योंकि अपनी भाभी की सफाई में ये एक बार भी ये बोलने के लिए नहीं आई कि जितनी भी ड्रेसेस थी वो मेरी खुद की पर्सनल चॉइस थी। इन्होंने दुनिया को अपनी भाभी को ट्रॉल करने दिया। और उसके बाद जब हैदराबाद में वापस से ही अपनी एनिवर्सरी की शॉपिंग करती हुई नजर आई तो शीशे के आगे फिर से उन्होंने बैंगनी ड्रेस उठा के अपने आप को पहनाना शुरू कर दिया। और डिज़ाइनर से ये बात भी करती हुई आई कि इसकी लेंथ तो ट्रिम हो जाएगी ना, लेंथ तो ऑल्टर हो जाएगी ना। तो क्या वाकई में अगेन अपनी एनिवर्सरी में ये बैंगनी रंग के कपड़े धारण करने वाली हैं, या ये सिर्फ अपनी भाभी को दिखाने के लिए या इनडायरेक्टली टोंट मारने के लिए करने वाली है कि देखो मैंने सिर्फ आईने में ये ड्रेस दिखाई और दुनिया में इस चीज़ का कितना मजाक बन गया, कितना ट्रॉल हो गया। तो बार बार भाभी को टारगेट किया जा रहा है या बार बार उनकी मजाक उड़ाई जा रही है? खैर, डब्बा तो डब्बा, डब्बा को भी अब सुर्खियों में रहने की आदत हो चुकी है, ट्रेंड में रहने की आदत हो चुकी है और सबसे ज़्यादा ट्रॉल होने की आदत हो चुकी है। इसलिए डब्बा जानबूझ के ऐसी चीज़ें करती है जिसकी वजह से उसको ट्रॉल किया जाए। सो कमेंट सेक्शन में आप भी बताना कि आपको नहीं लगता कि डब्बा आजकल कुछ ज़्यादा ही फुटेज की भूखी और अटेंशन सीकर हो गई है। चार चार पाँच पाँच दिन में बासी खुशी Vlog लेके दुनिया के सामने आ जाती है और उसके बाद उस Vlog में कुछ ना कुछ ऊटपटांग ऐसी हरकत करती है जिससे ही वापस से ट्रॉलिंग का शिकार हो जाती है। तो मैंने सही कहा था ना, डब्बा को ट्रॉलिंग की हॉबी हो चुकी है, ट्रॉलिंग इनकी हॉबी बन चुकी है। दोस्तों ये था मेरा आज का एक रिएक्शन। I hope आप लोगों को पसंद आएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And thanks for watching EarthMom dehradun.